इस वीडियो में बात कर लेते हैं प्रिसीजन वायर लिमिटेड की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो स्टॉक में आप देखें यहाँ पे एक लूजिंग वेज थी और लूजिंग वेज का ब्रेकआउट हुआ है। हालांकि उतना ज़्यादा करेक्शन तो नहीं रहा स्टॉक में, बट यहाँ पे स्टॉक में एक मोमेंटम आ गया ट्वेंटी परसेंट के बाद ही। उसके पहले भी रिसेंटली स्टॉक में जो एक अपमूव था वो यहाँ से स्टॉक ने सेवेंटी परसेंट के रिटर्न दिए, ट्वेंटी परसेंट करेक्ट हुआ और फिर से रैली करना इसने शुरू कर दिया। यहाँ पे रिसेंटली स्टॉक में ब्रेकआउट हुआ, यहाँ फोर्टी परसेंट ऑलरेडी चल चुका है। तो क्या अभी और भी चलेगा? काफ़ी लोगों के सवाल आ रहे थे इससे लेके, तो इसको समझते हैं। ऑलराइट, यहाँ पे देखें तो आज जो स्टॉक में सेलिंग आई है वो आई है टू हंड्रेड के साइकोलॉजिकल लेवल से। तो इस जोन पे थोड़ा स्टॉक को स्ट्रगल करना पड़ेगा निकलने के लिए, बिकॉज साइकोलॉजिकल लेवल है तो ऑब्वियसली सेलर्स काफ़ी एक्टिव रहते हैं। और यहाँ पे आप देखें आर एस आई ओवरबॉट टेरिटरी में आ चुका है डेली टी एफ पे। वीकली की बात करते हैं तो भाई वीकली में अभी एंट्री ले रहा है तो चल सकता है, तो मोमेंटम तो है ऊपर दो सौ के ऊपर चलने के लिए। अब बात आती है कि वन आर टी एफ पे एंट्री की, तो यहाँ पे कुछ कूलिंग हो रही है आर एस आई में, तो आर एस आई यहाँ पे अभी वापस से कूल होगा, एटलीस्ट वन एटी फाइव के आसपास तक की कूलिंग रहेगी। यहाँ पे सपोर्ट यही रहने वाले हैं अपने। यहाँ पे पहला सपोर्ट तो आएगा जो रहेगा वो रहेगा वन नाइन्टी का इस जोन पे, फिर आता है यहाँ पे वन एट्टी, पाँच पाँच पॉइंट के सपोर्ट लेके चलिएगा। इन्हीं में से किसी एक सपोर्ट पे स्टॉक जहाँ स्टेबलाइज हो जाए वहीं से फिर अप ट्रेंड लेगा। तो नीचे के लिए ये सारे तो हो गए अपने सपोर्ट। बात आती है रेजिस्टेंस की और टारगेट की, ये क्या होंगे। तो भाई यहाँ पे एटलीस्ट कुछ कूलिंग के बाद स्टॉक जब मोमेंटम पकड़ेगा तो दो सौ निकलेगा, ऊपर के लिए दो सौ दस और दो सौ पच्चीस तक के टारगेट हैं फिलहाल। तो ये कुछ ऊपर के लिए अपने रेजिस्टेंस निकल के आ रहे हैं। तो आने वाले दिनों में स्टॉक एक अच्छा अपमूव डेफिनेटली दिखाएगा। फिलहाल के टारगेट टू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी फाइव के हैं, ज़्यादा बड़े टारगेट नहीं लेते हैं अपन, बिकॉज वहीं कहीं पे अपन को फिर से रेजिस्टेंस ही देखने को मिलने वाली है। ऑलरेडी स्टॉक ओवरबॉट टेरिटरी में है वन डे टी एफ के अकॉर्डिंग, तो कुछ कूलिंग होगी तभी चल पाएगा। डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड भी आने वाला है, एक्स डेट टेन थर्टीन सितंबर है और यहाँ पे फोर्टी फाइव पैसे का डिविडेंड है और जो पेमेंट रहेगा वो ट्वेंटी अक्टूबर रहेगा। स्टॉक के रिजल्ट की बात करें तो वो भी सही है। सेल नाइन फिफ्टी फाइव सी आर की है जून के क्वार्टर में, ये लास्ट ईयर एट जीरो थ्री थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट फोर्टी फाइव है, लास्ट टाइम ये थर्टी सिक्स था। पीबीटी निकल के आता है thirty, last time twenty two, and net profit रहता है ट्वेंटी टू और लास्ट टाइम ये सेवनटीन। तो यहाँ पे अगर देखें तो नेट प्रॉफिट भी ओके ओके है, वेल गुड है, लास्ट टाइम से काफ़ी इजाफा हुआ, E P S one point two four हो गया बढ़ के। और इन्वेस्टर्स में अगर आप देखें तो एफ आई आर ने स्टेक रिसेंटली थोड़े बढ़ाएं, पॉइंट थर्टी वन करें, हालांकि डी आई के स्टेक जीरो ही अभी भी है, बट एफ आई आर ने यहाँ पे कुछ इजाफा किया है। प्रमोटर्स की बात करें तो रिसेंटली कुछ समय पहले यहाँ पे प्रमोटर्स में भी इजाफा देखने को मिला, उनके स्टेक भी बढ़ गए थे।
और ये सारे प्रमोटर्स के स्टेक हैं यहाँ पे 59 परसेंट सॉरी 57 के आसपास। बाकी यहाँ पे पब्लिक आती है 41 के अराउंड। तो एज एज ऑफ अगर देखें तो स्टेक ठीक है, एफ आई इंक्रीज कर रहा है, डी आई भी समय के साथ इंक्रीज करेगा ही, बट फिलहाल के लिए जो भी मोमेंटम है स्टॉक में, अगर कोई बाय कर रहा है तो पुल बैक पे बाय करें। ये सपोर्ट है पाँच पाँच पॉइंट के, इन्हीं में से कहीं ना कहीं स्टेबलाइज जहाँ हो जाए स्टॉक, स्टेबलाइज मतलब सपोर्ट बना ले, सस्टेन करने लगे तब बाय करिए। टारगेट फिर ये टू टेन और टू ट्वेंटी के आसपास के रहेंगे, ये कुछ टारगेट है। तो आई होप यहाँ पे मैंने प्रिसीजन वायर अच्छे से बता दिया है। ई एम एस के अकॉर्डिंग बुलिश है और चल सकता है, तो प्रिसीजन वायर में एक अच्छा मोमेंटम अपन को देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में। तो एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूं मार्केट आवर में सुबह दस बजे से एक ब-, एक बजे तक और शाम नौ बजे भी लाइव आता हूं। तो आप अपनी QUERIES क्लियर करने के लिए लाइव सेशन में इंटरेक्ट कर सकते हैं। यूट्यूब पर स्ट्रीम होता है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है और रोज ही होता है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी QUERIES क्लियर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.